और यहां पर मैं इंचे एप्सका यहां पर Yes a. And everything स्पीड यहां पर अच्छी निकाले वाली है तो उस एप का यूज है आपने डेटा को एक फोन से दूसरे फोन में रांसर करने के लिए कर सकते हैं तो वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होने वाली है तो वीडियो को स्टार्ट से अंतर गेरो देखना है तो चलिए दूसरे वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों यहां पर मैं 249.3 MB की एक फाइल जो है वो एक फोन से दूसरे फोन में ट्रांसर करने वाला हूं और सभी एप्स की जो भी यहां पर स्पीड है उसको भी यहां पर आपको कंपेर करके दिखाने वाला हूं ज़स्तों भाला हूं जए भाला हूं झाल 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 यहां पर गूगल फाइल्स को ने जो है वो बाजी माली है और यहां पर गूगल फाइल्स को ने 249.3 MB की एक फाइल को 35.7 सेकेंड में यहां पर एक फोन से दूसरे फोन में ट्रांसवर किया है और यहां पर जो स्पीड निकल के आती है वो 6.69 MBPS की जो है यहां पर स्पीड निकल के आती है 6.69 MBPS की स्पीड यहां पर निकल के आती है गूगल फाइल्स को की और यहां पर सेकेंड नमबर पर जो है वो जियो स्विच आता है जहां पर 37.2 सेकेंड में 6.61 MBPS की स्पीड से हाँ पर जियो स्विच ने 249.3 MB की एक फाइल को एक फोन से दो से फोन में टांसवर किया है तो यहां पर स्पीड की बात करें तो यहां पर गूगल फाइल्स को की सबसे पहले नमबर पर स्विच आती है और अगर जियो स्विच का भी आप बात कर सकते नहीं कि एकि अपकी सफिड किस तरह के से रह सकते है फिलाल आप इन दोनों एपस का यूज कर सकते हैं और अगर आप idagप इस u प्रेट भी काफी अच्छी यहां पर 50 सेकेंड में यहां पर 42.3 MB की फाइल को यहां पर अपसेंड है और इसी से यहां पर इसकी स्पीड आती है 4.72 MBP की तो काफी अच्छा है अपर और इसके बाद मैं आपको उता आना चाहोंगा जैसे मिने शेयर में आपको उता दिया अप फाइल्स को और जियो स्विच दोनों काफी आगे रहते हैं तो वीडियो चलेगे तो वीडियो का लाइक और शेयर रोका देना अच्छाल पर नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्यों कि जा मैं नहीं वीडियो खॉल पूट करूंगा तो उसका झाल को सब्सक्राइब कर लो, मैं नहीं होुआ चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऑसने हैं?